हेलो व्यूअर्स, जिन व्यक्तियों का जन्म किसी भी महीने के चार तारीख, तेरह तारीख, बाईस तारीख या इकतीस तारीख को हुआ है, उनका मूलांक चार होता है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं मूलांक चार के बारे में। इससे पहले कि हम चर्चा करें, Astro SIR से सुरेंद्र राय हम आपको स्वागत करते हैं अपने इस चैनल में। यदि मेरा कंटेंट पसंद आए तो please like, share and subscribe जरूर करें। हाँ तो दोस्तों, मूलांक चार अंक Numerology में राहु का अंक माना जाता है। जो व्यक्ति राहु से प्रभावित होते हैं उनका स्वभाव निराला होता है। वे हर राय का, हर विचारधारा का तुरंत विरोधाभास करते हैं। अगर इनके बस में हो तो ये सारे निर्धारित नियमों को उलट फेर कर देते हैं। हाँ, ऐसे लोग जीवन में बहुत कम ही तरक्की करते हुए देखे गए हैं। धन के मामले में ये लापरवाह होते हैं। अगर इनके पास धन एकत्रित भी हो जाए तो ये इस तरह से खर्च करते हैं कि देखने वाले लोग इन पर हंसते हैं। इनकी सबसे बड़ी कमजोरी यही होती है कि ये किसी भी बात को तुरंत बुरा मान जाते हैं। इनके स्वभाव को समझना थोड़ा कठिन होता है। हाँ, इनकी दोस्ती एक अंक वालों से, दो अंक वालों से और सात और आठ अंक वालों से बहुत ज़्यादा होती है। अब आइए एक एक कर हम जानते हैं कि अलग-अलग तारीखों में जिनका जन्म हुआ है उनका रिजल्ट क्या है, उनका स्वभाव क्या है, उनका डेस्टिनी क्या है। हाँ, अब जिन व्यक्तियों का जन्म चार तारीख को हुआ है वे मूलांक चार के सारे गुण और दोष लिए हुए होते हैं। ये लोग भी राहु से पूरी तरह से प्रभावित होते हैं। इनकी खासियत ये होती है कि ये किसी की सुनते नहीं हैं और जीवन में एक गलत चयन के साथ जुड़कर ये गलत रास्ते पर भटक जाते हैं और ये अपने आप को खुद बर्बाद कर लेते हैं। हाँ, इनका फॉलोअर्स बहुत होते हैं। इनके एक इशारे पर लोग जान देने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। अगर ये किसी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पर भी चले जाएं तो तुरंत हाई लेवल पर चले जाते हैं, लेकिन कब लुढ़क कर नीचे आ जाएंगे ये कहना बड़ा मुश्किल है। इनके साथ जीवन में जो भी घटित होता है वो अचानक घटित होता है। अतः जिनका भी जन्म चार तारीख को हुआ है उन्हें काफ़ी सावधानियों की ज़रूरत है। अब आइए जिनका जन्म किसी भी महीने में तेरह तारीख को हुआ है, ये भी लोग राहु से पूरी तरह से प्रभावित होते हैं। हालांकि पश्चिमी सभ्यता में अंक तेरह को बहुत बुरा अंक माना जाता है। इसे होटल के कमरों से इस अंक को हटा दिया जाता है या कहीं भी तेरह अंक को अवॉइड किया जाता है। तेरह अंक उथल पुथल और बर्बादी का अंक है। जिनका भी जन्म अंक तेरह को होता है वे लोग अधिकार संपन्न होते हैं, प्रभुत्व संपन्न होते हैं, उन्हें सारे अधिकार मिलते हैं। ऐसे लोग किसी को अपने सामने टिकने नहीं देते। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अगर ये अपने अधिकारों का गलत दुरुपयोग करते हैं तो इनकी बर्बादी सुनिश्चित हो जाती है। अतः जिनका भी जन्म तेरह तारीख को हुआ है, मैं यही सलाह दूंगा कि ऐसे लोग अगर अधिकार या प्रभुत्व से संपन्न हो जाएं तो कम से कम अपने अधिकारों का गलत दुरुपयोग न करें। अब जिनका जन्म किसी भी महीने के 22 तारीख को हुआ है वे लोग भी राहु से पूरी तरह से प्रभावित होते हैं। ऐसे लोग बहुत भोले होते हैं, ये दूसरों की मूर्खताओं से अंधे हो जाते हैं। इन्हें कुछ नहीं समझ आता कि हम जो जिंदगी जी रहे हैं ये दूसरों के सलाह पर जी रहे हैं या अपने सलाह पर जी रहे हैं। अतः ऐसे लोगों को चाहिए कि दूसरों की सलाह न माने, दूसरों के पीछे पीछे अपना समय व्यतीत न करें। इन्हें अपने गलतियों का तब एहसास होता है जब ये लूट चुके होते हैं। अतः ये अंक बताता है कि आप दूसरों के पीछे न लगे, दूसरों की मूर्खतापूर्ण गलतियों को न स्वीकारें, दूसरों से कभी सलाह न लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब जिनका जन्म 31 तारीख को हुआ है ये लोग भी राहु के पूर्ण प्रभाव में आते हैं। हालांकि ये लोग समाज से, दोस्तों से कट कर रहते हैं। जीवन के प्रारंभिक दिनों में तो ये काफ़ी हिल-मिल कर रहते हैं, लेकिन जैसे जैसे दिन इनका बढ़ता जाता है, उम्र बढ़ते जाता है, ये लोगों से कटते चले जाते हैं। इसके पीछे कारण यह है कि इन्हें अपनों ही लोगों से ज़्यादा धोखा मिलता है। इन्हें जीवन में बहुत उथल-पुथल का सामना करना पड़ता है और पारिवारिक कलह का भी सामना करना पड़ता है। अतः ऐसे लोग भी सावधान रहें तो ज़्यादा अच्छा है। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.